नमस्कार दोस्तों, आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। सो दोस्तों, थंबनेल देख करके आप समझ गए होंगे कि ये वीडियो किन विद्यार्थियों के लिए बनाया गया है। जैसा कि आपने काफ़ी टाइम से सुना होगा कि आरएसएसबी जो राजस्थान का जो बोर्ड है, राजस्थान स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड, उन्होंने एक प्रेस नोट जारी किया था काफ़ी टाइम पहले एक सीईटी को लेकर, यानी जो समान पात्रता जो परीक्षा है उसको कंडक्ट करवाने के लिए उन्होंने एक जो है प्री एक एग्जाम कर रखा है अभी, जो सीईटी उन्होंने जो है नाम दिया है। सो दोस्तों, उसमें उन्होंने अलग-अलग जो है जारी किया था, ग्रेजुएशन वालों के लिए अलग और बारहवीं वालों के लिए अलग। तो ग्रेजुएशन वालों की जो लास्ट डेट थी निकल चुकी है, अभी आज लास्ट डेट है बारहवीं वालों की, आज 11/11/2022 आज इनकी लास्ट डेट है। अगर आप राजस्थान में सरकारी नौकरी करना चाहते हैं, वो भी वनपाल, छात्रावास अधीक्षक, लिपिक ग्रेड सेकंड, कनिष्ठ सहायक, जमादार ग्रेड सेकंड और कांस्टेबल, अगर आप इनमें से कोई भी एग्जाम देना चाहते हैं और इनमें सरकारी नौकरी लगना चाहते हैं तो दोस्तों आपको ये पेपर देना होगा और इसको क्लियर भी करना होगा। सो आज इसकी लास्ट डेट है। अगर आपने सीईटी का फॉर्म नहीं भरा है बारहवीं पास वालों ने, तो आप अभी अपने नज़दीकी ई मित्रा से जाके इस फॉर्म को भर सकते हैं। अगर आपके पास कोई नज़दीकी ई मित्रा नहीं है तो आप अपनी मोबाइल से ही एस एस ओ I D से इस फॉर्म को जो है फिल कर सकते हो। सो दोस्तों, यहाँ इन्होंने साफ-साफ दे रखा है। इसके बाद अगर कोई अभ्यर्थी इस अचूक रह जाता है, यहाँ पे जो है फिल नहीं कर पाता है, तो वो राजस्थान में इन भर्तियों में जो है सम्मिलित नहीं हो सकता, जो इन्होंने साफ-साफ दे रखा है। इच्छुक अभ्यर्थी के पास इन अभ्यर्थियों में सम्मिलित होने का कोई अवसर नहीं रहेगा। तो दोस्तों, अगर आप इनमें से कोई भी नौकरी लगना चाहते हैं तो आप अभी अपने ई मित्रा पर नज़दीकी जाएं और इस CET form को जरूर फिल करें। अगर आज आप चूक गए तो मतलब आप हमेशा के लिए चूक गए, फिर आप नेक्स्ट ईयर जब दोबारा ये सीईटी आएगा तब आपको फिल करना, यानी एक साल आपका जो है व्यर्थ गया। सो दोस्तों, ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना। ज़्यादा फॉर्म फीस भी नहीं है, लगभग ढाई सौ, तीन सौ या साढ़े तीन सौ, चार सौ के आसपास इसकी फॉर्म फीस है। सो आप जरूर अप्लाई करिएगा अगर आप इन भर्तियों के लिए अप्लाई जो है नौकरी लगना चाहते हैं तो दोस्तों। और ऐसे ही रोजाना सरकारी गवर्नमेंट नौकरी के अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिएगा। और आज के लिए धन्यवाद।